Hello everyone, welcome to my channel wheel of fortune double one double one. मैं हूं आप सबकी tarot card reader and healer Purba Ghosh. कैसे हैं आप लोग? I hope कि आप सब बहुत अच्छे हो गाइस। सो, आज की जो रीडिंग है उसमें हम देखेंगे कि आप जिस इंसान के बारे में सोच रहे हो उस इंसान की वर्तमान की भावनाएं आपके लिए क्या है। सो, आपके इंसान की Current feelings आपके लिए चेक करेंगे कि क्या उनके दिलो दिमाग में चल रहा है, वो क्या सोच रहे हैं। सो, एक टाइमलेस रीडिंग है, आप सबके लिए है, आप सब देख सकते हो, चाहे आप किसी भी जेंडर के हो, किसी भी रिलीजन, कल्चर, एज या सिचुएशन में हो, आप सब इसे देख सकते हो। पर्सनल रीडिंग्स के लिए energize gemstones, crystals, activated mist spray, remedies या ऑनलाइन Tarot क्लासेस या कैंडल कोर्स के लिए आप मुझे गिवन व्हाट्सएप नंबर पर, इंस्टा आईडी पर कांटेक्ट कर सकते हो। सारे कॉन्टैक्ट डिटेल्स डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गिवन है गाइस, और वीडियो में भी आपको मेरा व्हाट्सएप नंबर दिख रहा होगा। सो, चलिए बिना किसी देरी के स्टार्ट कर लेते हैं आज की प्रेडिक्शन को। सो, जब तक मैं स्टार्ट कर रही हूँ आप लोग please relax state of mind में आ जाइए। जो भी एग्जिस्टिंग थॉट्स है उसे दिमाग से निकाल दीजिए, ठीक है। इनहेल कीजिए आराम से, then आराम से एक्सहेल कीजिए और एक काम स्टेट ऑफ माइंड में आ जाइए। फिर हम देखते हैं आपके पर्सन की Current feelings आपके लिए। So let's start. और कौन से कौन से टॉपिक्स पे आपको वीडियोस चाहिए, प्रेडिक्शंस चाहिए, ज़रूर कमेंट सेक्शन में बताइएगा। I will try कि वन बाय वन मैं सारे टॉपिक्स को कवर कर पाऊँ। Okay, second channel mysticism by Purba जो है उसमें मैंने मैनिफेस्टेशन के वीडियोस न्यू डाले हैं बहुत सारे, जो कि आपको बहुत बेनिफिट कर सकते हैं। तो अगर आपने अभी तक नहीं देखा है ज़रूर देखिएगा, ठीक है। ओके, सो जिस भी पर्सन की Current feelings आप अपने लिए जानना चाहते हो उस इंसान का ऑफिशियल नाम इस फ्लेम पे फोकस करते हुए आपको तीन बार लेना है। ओके, सो मैं आपको टाइम दे रही हूँ, आप आराम से आप टाइम लेते हुए उस इंसान का नाम तीन बार लीजिए। ओके, सो I hope कि आपने अब तक ले लिया होगा। सो चलिए स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट।
करंटली आपके पर्सन मुझे बहुत ज़्यादा टेंशन में नज़र आ रहे हैं, ठीक है। उन्हें कहीं ना कहीं पास्ट की चीज़ें आप दोनों के बीच में बहुत याद आ रही है, ठीक है। स्टार्टिंग का जो फेज़ था, स्टार्टिंग में आप दोनों की जैसे बातें थी, आप दोनों के जो प्रॉमिसेस थे, आप दोनों ने जैसा सोचा था एक दूसरे के लिए, वो सारी चीज़ें उन्हें कहीं ना कहीं पास्ट वाली बहुत याद आ रही है, ठीक है, सरफेस लेवल पे आ रही है। एंड अभी अपने प्रेजेंट सिचुएशन को आपके साथ वो देख रहे हैं एंड बहुत ही ज़्यादा ये you know disappointed feel कर रहे हैं, क्योंकि इन्हें ऐसा फील हो रहा है कि ऐसा क्या हो गया कि चीज़ें कंप्लीट होते होते, एक अच्छा सब कुछ सुंदर होते होते सब कुछ इधर उधर हो गया, सब कुछ बिखर गया, कहाँ गलती हो गई, ठीक है। आपके पर्सन कहीं ना कहीं रियलाइज़ कर रहे हैं कि बहुत सारी गलती उनके तरफ से भी हुई, बहुत सारी गलती आपके तरफ से भी हुई, लेकिन ऐसी कोई चीज़ें नहीं हुई जिससे कि एकदम जो फ़्लो है वो ही टूट जाए और सब कुछ बिखर जाए आप दोनों के बीच में। तो ऐसी क्या चीज़ हुई कि चीज़ें इतनी ज़्यादा ख़राब हो गई आप दोनों के बीच में, जो सर्कल कंप्लीट आप दोनों कर रहे थे वो सर्कल हाफ होते होते ही टूट गया, ठीक है। कंप्लीशन नहीं आ पाया, इधर उधर हो गई, आप आप दोनों कभी ना कभी डाइवर्ट हो गए, आप दोनों का प्यार कम हो गया, आप दोनों की इंटरेस्ट एफर्ट्स कम होने लग गए। तो आपके पर्सन कहीं ना कहीं सोच रहे हैं कि समय कैसे चीज़ों को बदल देता है और कभी कभार इस तरीके से बदल देता है कि चीज़ें अपने हाथ में नहीं होती है और सब ख़राब हो जाता है, सब टूट जाता है, बिखर जाता है। तो आपके पर्सन बहुत ज़्यादा डिसअपॉइंटेड फील कर रहे हैं करंटली, क्योंकि उन्हें आप दोनों की प्रेजेंट में जैसी सिचुएशंस चल रही है उस चीज़ को देखते हुए, महसूस करते हुए आपके पर्सन इस वक्त बहुत अनहैप्पी हैं, नाखुश हैं, ठीक है, क्योंकि वो नहीं चाहते थे जो अभी आप दोनों के बीच में हो रहा है। आप दोनों के बीच में हो सकता है दूरियां बढ़ चुकी हैं, आप दोनों के बीच में मिसअंडरस्टैंडिंग बढ़ चुका है, आप दोनों के बीच में बातचीत कम हो चुकी है, समय आप दोनों स्पेंड नहीं करते हो साथ में, बहुत दरार आ चुकी है। आप आपको लगता है कि किसी और के साथ डेट करते हैं, उन्हें लगता है कि किसी और को डेट करना सही होगा। तो ये सारी चीज़ें उन्होंने कभी लाइफ में सोचा नहीं था कि you know उन्हें फेस करना पड़ेगा आपके साथ रिश्ते में आकर। तो चीज़ें क्यों ख़राब हुई, ठीक है, गलती कहाँ रह गई, कहाँ पर गलत हुई चीज़ें कि ये सब उन्हें फेस करना पड़ रहा है और कहीं ना कहीं आपको भी फेस करना पड़ रहा है, ठीक है। <clears throat> तो आपके पर्सन ना आंसर ढूंढ रहे हैं, तड़प रहे हैं उस आंसर को पाने के लिए कि इस रिश्ते में क्या प्रॉब्लम है या क्या गलती हुई कि आप दोनों को जुदाई फेस करना पड़ रहा है, आप दोनों को प्रॉब्लम्स फेस करना पड़ रहे हैं, आप दोनों के बीच की इश्यूज़ ख़त्म ही नहीं हो रहे हैं और जो फ्लो आप दोनों का एक बार बना था वो फिर से बन ही नहीं पा रहा है, no matter how hard you both are trying और वांट टू ट्राई।
ठीक है, तो आपके पर्सन को ऐसा फील हो रहा है कि जो एफर्ट वो डालना चाह रहे हैं आपके प्रति, आपको प्यार करना चाह रहे हैं, वो सारी चीज़ें इनकी उल्टी पड़ रही है इनके लिए। लाइक हो सकता है जो एफर्ट डालना चाह रहे हैं वो गलत साबित हो जा रहा है, ठीक है, या जिस तरीके से बात करना चाह रहे हैं वो झगड़े में बदल जा रहा है। तो इस तरीके की चीज़ें हो रही है। मतलब उन्हें ऐसा लग रहा है कि इस रिश्ते को किसकी नज़र लग गई है कि कितना भी हम ट्राई कर रहे हैं, कितने ही कोशिश कर रहे हैं, कितने पेशेंस रख रहे हैं या कुछ भी कर रहे हैं, सब कुछ उल्टा ही रिजल्ट निकल के आ रहा है इस रिश्ते में, कुछ सही हो ही नहीं पा रहा है। ठीक है, तो आपके पर्सन वो आंसर चाहते हैं। उन्हें ऐसा लग रहा है कि मैं किससे पूछूं, मुझे कहाँ से पता चलेगा कि इस रिश्ते में इतना कुछ क्यों हो रहा है जो हम नहीं चाहते हैं दिल से। हम चाहते हैं दिल से कि इस रिश्ते को पूरा करें, इस रिश्ते में फ़्लो रखें, इस रिश्ते में पहले की तरह खुशियों को रखें, लेकिन हमारे चाहने के बावजूद भी ये चीज़ें क्यों नहीं हो रही है, क्यों चीज़ें उल्टी पुल्टी हो रही है। तो आपके पर्सन बहुत ज़्यादा you know एक ऐसे स्टेट में है जहाँ पे they are feeling really anxious, क्योंकि इनको समझ नहीं आ रहा है कि ये किससे पूछे। ये आ, आपसे पूछ नहीं पा रहे हैं क्योंकि इन्हें ऐसा लग रहा है कि आपके साथ इनका बात नहीं हो पाएगा क्लियरली, आप इन्हें क्लियरली जवाब नहीं दे पाओगे या आप दोनों की क्लैरिटी के साथ शांतिपूर्वक बात हो ही नहीं पाएगी, जिसकी वजह से इनके मन में डर है कि इन्हें अब झगड़ा नहीं करना आपके साथ, ना कोई बातों को बढ़ाना है। ठीक है, लेकिन फिर ये चाह रहे हैं कि इन्हें आंसर मिले तो समझ नहीं पा रहे हैं कि किसके पास जाएं, किसी बड़े से पूछें, भगवान से पूछें, या क्या करें कि इन्हें पता चले कि इस रिश्ते में प्रॉब्लम कहाँ से उत्पन्न हो रही है और इसे वो कैसे ठीक कर सकते हैं। तो आ, रास्ते ढूंढना चाह रहे हैं, वेज ढूंढना चाह रहे हैं, ताकि इस रिश्ते में जो पहले उन्होंने ड्रीम करा था आपके साथ, विश्वास करा था आपको, प्यार करा था आपको, वो सारी चीज़ें फिर से कांस्टेंट हो जाए, वापस लौट आए आप दोनों के रिश्ते में। और आप दोनों के बीच में जो इतना दरार बढ़ चुका है वो दरार हील हो जाए, वो दरार मिट जाए। ठीक है, तो आपके पर्सन को कहीं ना कहीं फील हो रहा है कि इस रिश्ते में अभी उल्टा समय ही चल रहा है, जहाँ पे चीज़ें या तो वन साइडेड हो रही हैं और दो साइडेड हो भी रही हैं तो कुछ ना कुछ उल्टा सीधा हो जा रहा है, जहाँ पे एक ब्लॉकेज कॉन्स्टेंटली बना हुआ है जो कि आप दोनों को करीब ही नहीं आने दे रहा है किसी ना किसी तरीके से, जिससे आप दोनों इमोशनली कनेक्टेड होने के बावजूद भी मेंटली बहुत रिपेल कर कर रहे हो और आप दोनों you know एक दूसरे के नफ़रत बनते जा रहे हो या एक दूसरे से आप दोनों का मतलब मन उठता जा रहा है। तो इस चीज़ ये ये चीज़ कहीं ना कहीं वो फील कर पा रहे हैं कि अगर इन्हें अब जल्द से जल्द आंसर नहीं मिला कि आप दोनों के रिश्ते में क्या मेन प्रॉब्लम है, क्यों ये चीज़ें हो रही हैं अभी तक और किस तरीके से उन्हें ठीक करना चाहिए, तो उन्हें बिल्कुल लग रहा है कि आप दोनों जुदा हो जाओगे हमेशा हमेशा के लिए और इस जुदाई को फिर कभी कोई वापस नहीं ला सकता, कभी आप दोनों का फिर यूनियन नहीं हो पाएगा, चाहे ईश्वर भी अगर क्यों ना साक्षात आ जाए तो भी ये यूनियन पॉसिबल नहीं है।
तो आपके पर्सन को ऐसा फील हो रहा है कि आप दोनों के हाथ में वक्त बहुत कम है इस रिश्ते को लेकर। वो जल्द से जल्द इस रिश्ते को बेहतरीन सुनहरा बनाना चाहते हैं, जैसा वो ड्रीम करते हुए आए हैं, आपके साथ उसी लाइफ को जीना चाहते हैं। लेकिन अब आपके पर्सन किसी भी तरीके का कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करना चाहते। वो या तो आर या पार जाना चाह रहे हैं। उनके दिमाग में यही चल रहा है कि मुझे एक बार बस पता चले कि इस रिश्ते में क्या प्रॉब्लम है, मैं अपना हंड्रेड एंड टेन परसेंट दूंगा या दूंगी, जो एफर्ट्स देने होंगे इस रिश्ते को सही करने के लिए या इस रिश्ते में प्यार बढ़ाने के, I will do. लेकिन उसके बाद भी अगर इस रिश्ते में वो प्यार, वो कंसिस्टेंसी, वो कमिटमेंट, वो स्टेबिलिटी नहीं आएगी तो I will go away. मैं इस रिश्ते से सारा जुड़ा हुआ होप, उम्मीदें, प्यार सब कुछ दफना दूंगा मिट्टी के अंदर, या दफना दूंगी मिट्टी के अंदर। तो आपके पर्सन परेशान हो चुके हैं, वो खुश नहीं हैं आप दोनों के बीच में ऑन एंड ऑफ सिचुएशन से, प्रॉब्लम से। उन्हें चाहिए या तो आप दोनों के बीच में पूरा प्यार रहे, पूरा स्टेबिलिटी रहे, कमिटमेंट रहे, प्यार रहे, अच्छा रिश्ता रहे, ऑफिशियल हो चीज़ें, या फिर कुछ ना हो, सब ख़त्म हो जाए, आप अपने रास्ते जाओ, वो अपने रास्ते जाओ, आप दोनों एक दूसरे को भूल जाओ, ठीक है। तो आपके पर्सन कहीं ना कहीं एडमिट कर रहे हैं अपने आप से, मान रहे हैं कि यस, बहुत बार वो टॉक्सिक रहे हैं, बहुत बार वो गलत रहे हैं, वो इंसान है, उन्होंने इस रिश्ते को बहुत बार वैल्यू भी नहीं करा है, लेकिन अब वो वैल्यू करना चाहते हैं। उन्हें ये भी फील हो रहा है कि जितने बार उन्होंने आपको वैल्यू देने की, प्यार करने की कोशिश करी है, वो आपको एक्सप्रेस नहीं कर पाए हैं ढंग से, आपको फील नहीं करवा पाए हैं, ठीक है। तो अब वो चाहते हैं कि गलती जिससे भी हुई, जैसे भी हुई, ठीक है, लेकिन अब हम इस रिश्ते को अच्छा बनाना चाह रहे हैं, लेकिन हमारे एफर्ट डालने के बावजूद भी अगर ये रिश्ता नहीं बनता है तो कसम से हम इस रिश्ते को मुड़कर भी नहीं देखेंगे, ठीक है। तो आपके पर्सन की ऐसी एनर्जी मुझे दिख, दिख रही है। So they are disappointed, they are unhappy, they are anxious, they are totally hopeless right now, but still they are finding the answer. ये पर्सन आपको बहुत जल्द एफर्ट डालते हुए नजर आएंगे, लेकिन मार्क my words, ये जो एफर्ट्स डालेंगे, ठीक है, ये इनकी आखिरी एफर्ट्स हो सकते हैं अगर आप दोनों के बीच में कुछ सही नहीं हो पाता है तो, ठीक है। तो आपको भी रेसिप्रोकेट करना पड़ेगा। अगर आपको लगेगा कि इस इंसान ने आपके साथ बहुत गलत करा है और आ, you know आप नहीं मानोगे इनकी बातें या इनको समझने की कोशिश नहीं करोगे, इन्हें फॉर ग्रांटेड लोगे, इनको इग्नोर करोगे, या फिर आपको ऐसा, आप ऐसा फील कराओगे कि तुमने मुझे बहुत तड़पाया, अब तुम्हारी बारी है, मैं तुम्हें तड़पाऊंगा या तड़पाऊंगी। So it will not work that way. ये पर्सन यही सोचकर एफर्ट डालेंगे, बहुत जल्द डालेंगे कि मैं इस रिश्ते को अच्छा कर दूं, ठीक है। लेकिन अगर इन्हें फिर नज़र आएगा कि आपकी तरफ से कोई एफर्ट नहीं मिल पा रहा या इनके एफर्ट्स उल्टे इनके ऊपर ही भारी पड़ रहे हैं और इन्हें लेस वैल्यूएबल फील हो रहा है, ये सच में इस रिश्ते को ख़त्म करना चाहेंगे। ये चाहेंगे कि अब कुछ भी ना करना पड़े, किसी को भी दिमाग ना लगाना पड़े, ठीक है। क्योंकि इन्हें कहीं ना कहीं ऐसा फील हो रहा है कि इमोशनली ये खुद भी ड्रेन हो रहे हैं, कहीं ना कहीं आप भी ड्रेन होते आ रहे हो, जो कि कोई भी इंसान डिज़र्व नहीं करता है इस लाइफ टाइम में।
ठीक है। तो आपके पर्सन मुझे दिख रहा है कि इस वक्त बहुत सीरियस हैं, वो इस रिश्ते में बहुत प्यार चाहते हैं, इस रिश्ते में आपका साथ चाहते हैं, लेकिन अब ये इस चीज़ को भी इन्होंने श्योर कर लिया है कि अब घड़ी ऐसी आ चुकी है कि अगर ये रिश्ता चलना होगा तो इनके नेक्स्ट एफर्ट से चल जाएगा, और अगर कभी मतलब आप दोनों अगर बने ही नहीं हो एक दूसरे के लिए तो अब एफर्ट डाल के कुछ नहीं होगा। तो ये लास्ट टाइम एफर्ट डालने की कोशिश करेंगे। अगर आप दोनों के बीच में प्रॉब्लम है, इश्यूज़ है, No contact है, सेपरेशन है, कम्युनिकेशन गैप है, कुछ भी है, ये पर्सन सामने से आकर चाहेंगे कि ये रिश्ता सही हो जाए, लेकिन उसके बाद आपको ढंग से रेसिप्रोकेट करना पड़ेगा तो आपका रिश्ता स्मूथली चलेगा, और एल्स आपको दिख सकता है कि ये इंसान एकदम साइलेंट हो गए और एकदम हो सकता है कि ये मूव ऑन कर जाए या आपको बोल दे कि एवरीथिंग is over, ठीक है। तो ऐसी वाले एनर्जी में चल रहे हैं। सो, आपके पर्सन डेफिनेटली आपको प्यार करते हैं। इस कैंडल को मैं साइड में मेल्ट होने के लिए रख देती हूँ। सो, आपके पर्सन डेफिनेटली चाहते हैं इस रिश्ते पे काम करना, इस प्यार करना, ठीक है। बट हो सकता है कि डिफरेंसेस आप दोनों के बीच में आ रही है, आप दोनों के रिश्ते को हो सकता है किसी की बुरी नज़र भी लगी हो। बहुत सारे लोग हो सकता है कि जेलस होते हैं आपके रिश्ते से, जो कि you know कर्स करते हो, श्राप देते हो आप दोनों के कनेक्शन को, या दिल से बद्दुआ देते हो कि आप दोनों का रिश्ता ख़राब हो, ख़राब हो जाए, कुछ ना चल पाए। आप दोनों के रिश्ते को हो सकता है कि कोई ब्लैक मैजिक इन्फ्लुएंस भी हो, एविल एनर्जीज भी हो, क्योंकि मुझे यहाँ दिख रहा है कि देखिए एक कनेक्शन कभी परफेक्ट नहीं होता, ठीक है। हो सकता है कि कभी आपसे गलती हो गई, आप रियलाइज़ नहीं कर पाए अपने गलती को, वो उनसे गलती हो गई, उन्होंने नहीं देखा कि मुझसे गलती हुई, ठीक है। लेकिन अगर एफर्ट डालने के बावजूद, एक दूसरे को चाहने के बावजूद भी आप दोनों के रिश्ते में चीज़ें उल्टी चल रही है, उल्टी दिशाओं में चल रही है, ठीक है, तो मतलब कुछ गड़बड़ है जो कि बाहर से आ रहा है, ठीक है। अगर कोई रिश्ता वन साइडेड है तो अलग बात है कि एक ही इंसान बार बार किए जा रहा है, किए जा रहा है, किए जा रहा है, सामने वाले को कोई अप्रिशिएशन ही नहीं है, सामने वाला you know कुछ रेसिप्रोकेट ही नहीं कर रहा है, तो ठीक है, तो हम समझ सकते हैं कि कनेक्शन वन साइडेड है, इस वजह से रिश्ता नहीं चल पाया, क्योंकि एक एक तरफ से ताली कभी नहीं बजती, ठीक है, दोनों हाथों की ज़रूरत होती है ताली बजाने के लिए। लेकिन अगर आप भी एफर्ट डाल रहे हो, आप भी उन्हें प्यार करते हो, वो भी एफर्ट डाल रहे हैं, वो भी आपको चाहते हैं, लेकिन किसी न किसी वजह से बार बार तकलीफ़ें आ रही हैं, बार बार झगड़े हो रहे हैं, बार बार मिसअंडरस्टैंडिंग्स क्रिएट हो रही हैं, एफर्ट्स उल्टे पड़ रहे हैं, इशूज़ हो रहे हैं, which means कि डेफिनेटली कुछ ऐसे पैटर्न्स हैं जिसका या तो ब्रेक होना ज़रूरी है, कुछ ब्लॉकेजेस हो सकता है आपके अंदर हो, उनके अंदर हो, जो टॉक्सिसिटी होके निकलती है तो प्रॉब्लम्स होते हैं, या फिर किसी बुरे एनर्जी का इन्फ्लुएंस कनेक्शन में एग्जिस्ट कर रहा है, जिसके वजह से बहुत कुछ करने के बावजूद, चाहने के बावजूद बावजूद भी nothing is working at all, ठीक है। तो ये चीज़ यहाँ दिख रही है। सो आपके पर्सन इस वक्त बहुत इंटेंसली आपके बारे में सोच रहे हैं, इस रिश्ते के बारे में सोच रहे हैं, एंड डेफिनेटली अब इस रिश्ते को वो आगे बढ़ाना चाहते हैं सीरियसली, ठीक है। उन्हें अब कुछ भी कैजुअल या कुछ भी you know go with the flow वाली एनर्जी में वो नहीं रहना चाहते कि जो होगा होगा देखते हैं, हम कंपनी एंजॉय करते हैं, बात करते हैं, ठीक है। तो ये अनसर्टन अब नहीं रहना चाहते, ये बहुत सीरियसली आपको चाहते हैं, आपको लाइफ टाइम रखना चाहते हैं, एंड उससे रिलेटेड ही ये एफर्ट डालेंगे अब इन दी अपकमिंग डेज कि सब कुछ सही हो जाए। उसके बाद भी अगर नहीं होता है तो You know इनकी फीलिंग्स चेंज हो सकती है, बट अभी के लिए मुझे दिख रहा है कि ये you know शपथ ले रहे हैं लिटरली कि अब मैं जो एफर्ट डालूँगा या डालूँगी उससे अगर मुझे प्यार मिलता है इस इंसान से तो ठीक, नहीं मिलता है तो टाटा, इस तरीके की एनर्जी दिख रही है, ठीक है। सो चलिए कुछ और भी कार्ड्स देखेंगे, <clears throat> इसे साइड में कर देते हैं। Let's see. I was in love with you. तो डेफिनेटली वो सोच रहे हैं कि हाँ हो सकता है कि you know मुझे यहाँ दिख रहा है कि ये पर्सन रिस्पॉन्सिबल नहीं हो पाए हैं इस रिश्ते में, इस रिश्ते में वो अच्छे से निभा नहीं पाए हैं इस रिश्ते को, ठीक है। आ, बहुत सारी चीज़ें आपके लिए नहीं कर पाए जो कि उन्हें आ, करना चाहिए था अगर वो आपसे प्यार करती तो। उन्हें कहीं ना कहीं लग रहा है कि वो आपसे प्यार तो करते थे, प्यार करते भी हैं, लेकिन बहुत सारी चीज़ें वो आपके लिए नहीं कर पाए, बहुत सारी चीज़ें चीज़ों में वो आपको समझ नहीं पाए, ठीक है, आपको फ़ील नहीं कर पाए वो। तो कहीं ना कहीं माइंड में एक रिग्रेट वाले भी इमोशन काम कर रही है कि बहुत कुछ इनसे मिस हो गया जो ये कर सकते थे, लेकिन इनको पता नहीं था और ना इन्होंने उतना you know अपना दिमाग लगाया कि वो आपको समझ सके और आपको खुशियाँ देने के लिए मेहनत कर सके। तो इस चीज़ के लिए ना कहीं ना कहीं रिग्रेट हो रहा है, ठीक है। I want to be more than friends. तो कहीं ना कहीं उन्हें ऐसा लग रहा है कि you know ये दो मैसेज मुझे दिख रहा है, एक तो उनके लिए जो कि आप लोग दोस्त हो बट आप दोनों को you know feelings एक दूसरे के प्रति अनकन्फेस्ड लव है, तो अब ये पर्सन को लग रहा है कि अब मुझे प्रपोज करना ही है, मुझे अब दोस्त से आगे बढ़ना है और एल्स दोस्ती भी नहीं रखनी, ठीक है। और सेकंड लोगों के लिए मुझे दिख रहा है कि आप दोनों की सिचुएशन अभी ऐसी हो गई है कि आप लोग लवर से हो सकता है कि फ्रेंड फ्रेंड्स हो या फिर फ्रेंडशिप से भी आप दोनों का कनेक्शन कम हो चुका है, जहाँ पे बातचीत नहीं होती है, मिलते भी नहीं हो, ठीक है, कुछ खुल के कहते भी नहीं हो, आप दोनों को बहुत दिमाग लगाना पड़ता है एक दूसरे से बात करने से पहले, बहुत सोचना पड़ता है बात करूँ या ना करूँ, कितना कुछ, ओ my God. Okay, सो उन्हें ऐसा लग रहा है कि नो, वो इस तरीके से जो भी सिचुएशन अभी आप दोनों के बीच में है उससे वो बिल्कुल भी खुश नहीं है, उस सिचुएशन को आपके पर्सन बदलना चाहते हैं। I want to feel that way again. Definitely जैसा मैंने आपको बताया पहले ही स्टार्टिंग में ही कि पहले जो intense love, intense attraction, intense romance, intense friendship आप दोनों के बीच में था, उन सारी चीज़ों को उन्हें अब वापस चाहिए। वो पहले की तरह फील करना चाहते हैं but they are totally feeling blank right now. उन्हें कुछ भी पहले जैसा फील नहीं होता है, टेन परसेंट भी पहले की तरह उन्हें आपके साथ फील नहीं हो पा रहा है, जिसके लिए वो और भी ज़्यादा डिसअपॉइंटेड है, ठीक है।
Because they never imagined कि ऐसा कोई बदलाव हो सकता है आप दोनों के बीच में। I am becoming a better person. लेकिन हाँ, इन सारे रिग्रेट के एनर्जी के वजह से, रियलाइजेशंस के वजह से एंड अबंडनमेंट की वजह से, अलोननेस के वजह से, they are also realising कि उन्हें कब कब कौन कौन सी जगह पे क्या क्या सही करना चाहिए था, क्या क्या एफर्ट्स डालने चाहिए थे सो that आप खुश हो पाते या आप उनके प्यार को देख पाते, जो कि आप बिल्कुल देख नहीं पाए हो। आपको फील ही नहीं हो पाया कि ये इंसान आपको प्यार करते हैं भी या नहीं। आपके माइंड में भी हो सकता है हमेशा कन्फ्यूजन होता है कि क्या ये सच में प्यार करते हैं, ठीक है, या नहीं करते, अगर करते तो मुझे दिखता क्यों नहीं। तो वो इसी वजह से है क्योंकि प्यार तो ये करते हैं बट ये उस चीज़ को पोर्ट्रे नहीं कर पाए आपकी आंखों के सामने, दिखा नहीं पाए आपको। और इंसान तभी उस चीज़ पे बिलीव करता है जो वो अपनी आंखों से देखता है, ठीक है। तो वही चीज़ है यहाँ पर, महसूस करके फील करने वाले लोग बहुत कम होते हैं, ठीक है। और ये पॉसिबल भी नहीं है, चाहे आप कितने भी स्पिरिचुअल हो, चाहे आप कितने भी अवेकन्ड पर्सन हो, आप डेफिनेटली आप ह्यूमन बीइंग हो तो आप एक्सपेक्ट करोगे कि आपको आंखों से वो प्यार दिखे, आप अंदर से तो फील कर ही पाओगे, ठीक है, लेकिन आपको दिखना भी वो चाहिए, ठीक है। ये चीज़ मुझे यहाँ दिख रही है। इस इंसान के आँखों पर भी आपको वो प्यार नहीं दिख पाया जिस जिस प्यार की आप तलाश में हो सकता है थे इस इंसान से। इनकी आंखों में भी आपको वो अपने लिए प्यार नहीं दिखा जो आप सोचते थे कि आपको दिख जाए तो भी वो भी इनफ होगा, बट वो भी आपको नहीं दिख पाया, क्योंकि उन्होंने अपने you know प्यार को महसूस खुद से भी उतना नहीं किया, ठीक है। क्योंकि जब इंसान सच में प्यार को फील करने लगता है तभी उसके आंखों से वो प्यार झलकता है, लेकिन वो अपने में ही थे, ठीक है। आपको ऐसा पार्ट ऑफ लाइफ मानते ज़रूर थे, लेकिन आ, बहुत मैं कैसे एक्सप्लेन करूँ इस चीज़ को, मतलब आ, जैसे दोस्त फैमिली मेम्बर्स होते हैं ना, वैसे ही मानते थे आपको। तो एक जो स्पेशल फील करवाना होता है और स्पेशल फील करना भी होता है, वो चीज़ वो मिस कर गए आपके पर्सन, जिसकी वजह से भी हो सकता है कि इश्यूज़ आए, नेगेटिव फैक्टर्स बिल्ड हुए एंड अब ऐसी स्थिति है कि आप दोनों एकदम क्लूलेस हो कि चीज़ें कैसे बेकार में ही ख़राब हो गई और इतने जल्दी वो भी, ठीक है, और कोई मेजर रीज़न भी नहीं है। I left you before you could leave me. तो आपके पर्सन कहीं ना कहीं इस चीज़ को भी फील कर रहे हैं कि ये हमेशा इनसिक्योरिटी में जिए हैं, ठीक है। इन्होंने आपको वल्नरेबल होने नहीं दिया, ठीक है। जब जब आपने हो सकता है इमोशनली कुछ इन्हें एक्सप्रेस करा कि मुझे ये चीज़ हर्ट कर रही है या मुझे ये चीज़ बुरा लग रहा है, तब तब ये भाग गए उस जगह से। आपको बिठाकर वो उन्होंने समझाया नहीं, ठीक है, उन्होंने उन्होंने आपको अश्योरेंस नहीं दिया, या फिर वो आपको समझे नहीं, या फिर इतना भी नहीं कहा कि मैं हूँ तुम्हारे पास। वो बस चले गए ये सोचकर कि कहीं आप उन्हें पहले ना छोड़ दो, कहीं आप उन्हें पहले you know ऐसा फील ना करवा दो कि you don't want them. तो हमेशा वो इनसिक्योरिटी में जीते थे और आपको हमेशा ऐसा फील करवाते थे कि मुझे तुम्हारी ज़रूरत नहीं है। जबकि वो ऐसा क्यों करते थे? क्योंकि सच में उन्हें डर लगता था कि कहीं यही सेम सेंटेंस उन्हें आपसे सुनने को ना मिल जाए।
तो ये आपके माइंड से बहुत खेलते थे। तो इस चीज़ का रिग्रेट भी उन्हें अब बहुत ज़्यादा हो रहा है कि प्यार था तो दिमाग लगाने की ज़रूरत नहीं थी। सो गाइस, आपके पर्सन इस वक्त बहुत डीप इमोशंस के थ्रू गुजर रहे हैं, ठीक है, बहुत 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 डीप। एंड I know आप में से बहुत लोग हो सकता है बिलीव ना हो, ठीक है, रेजोनेट कर रहा है कि नहीं। देखिए, जो इंसान के शरीर के अंदर, दिमाग के अंदर क्या चल रहा है ना, आप कभी उस चीज़ को फील नहीं कर पाओगे, हमेशा एक अजम्पशन लगा पाओगे कि मेरे पर्सन से बात नहीं हो रही है, शायद वो मुझे मिस कर रहा होगा या शायद उसे कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा होगा। बट रियलिटी में उसके अंदर क्या चल रहा है वो वही जानता है जिसके अंदर चल रहा हो, ठीक है। तो हम जो चीज़ अज्यूम करते हैं हमेशा ज़रूरी नहीं होता कि हंड्रेड परसेंट वही अजम्पशन ही सच्चाई हो, ठीक है। जैसे कि आपको हो सकता है लग रहा होगा कि ये मुझसे बात नहीं कर रहा है या कर रही है तो शायद इसको कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा है, बट रियलिटी में देखिएगा कि वो अकेले बैठकर आपसे बात तो नहीं कर रहे हैं, बट अकेले में बैठकर रो रहे हैं, आपको मिस कर रहे हैं और आपका वेट कर रहे हैं। और ऐसा भी हो सकता है कि आप सोच रहे हो कि मेरी मुझसे बात नहीं हो रही तो शायद वो रो रहे होंगे, मुझे मिस कर रहे होंगे, तड़प रहे होंगे मेरे लिए, लेकिन रियलिटी में देखोगे कि वो मस्ती कर रहे हैं, मज़े कर रहे हैं, फ्रेंड्स के साथ घूम रहे हैं, खेल रहे हैं, कोई उनको मतलब नहीं है, अपने मज़े में हैं। तो अजम्पशंस हो सकता है सच हो, हो सकता है ना हो, ठीक है। तो अजम्पशंस पे ही कभी एकदम कॉन्फिडेंट नहीं रहना है कि मैंने ऐसा सोचा है तो यही चीज़ होगी और यही चीज़ रेजोनेट करनी चाहिए, ठीक है। रियलिटी डिफरेंट होती है। बहुत बार इंसान के दिल में बहुत कुछ चलता है, वो सामने से नहीं शो करता, ठीक है। सामने से वो फेक प्रिटेंड करता है, सामने से वो कुछ और दिखा देता है, सामने से वो हंस रहा होता है अगर उसका दिल दुख रहा होता है तब भी, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें डेफिनेटली आपके पर्सन के अंदर चलती हुई नज़र आ रही है, जिसके वजह से ही ये रीडिंग निकल के आ रही। इतनी इंटेंस फीलिंग है, like I am feeling so heavy, I am channeling this prediction, this reading, and I am feeling so much heavy, I can't even explain that in words. Okay, so I can feel you guys and I can feel your person as well. So yeah, ये थी आप लोगों की रीडिंग। Uh, अगर आपके लव लाइफ में कुछ भी इश्यूज़ हैं सो आप रोज़ क्वार्ट्ज एनर्जाइज्ड फॉर्म में वेयर कर सकते हो। कोई भी एग्जिस्टिंग, अगर आपको भी लग रहा है कि कोई कुछ समझ नहीं आ रहा है कि क्या एफर्ट डालें या कैसे रिश्ते को, लव लाइफ को सही करें, तो आप इसे वेयर कर सकते हो। इसे वेयर करने से आपके लव लाइफ में हीलिंग बहुत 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 होगी। एग्जिस्टिंग रिश्ते आपके बहुत स्ट्रांग होंगे, पहले से ज़्यादा गहरे होंगे। सेल्फ लव आएगा आपके मन में, और जब सेल्फ लव आएगा तो ऑटोमेटिकली आप अपने लव लाइफ में बहुत कुछ मैनिफेस्ट कर पाओगे। और ग्लोइंग स्किन के लिए भी बहुत अच्छा है। अगर आपको चाहिए स्क्रीनशॉट लीजिए, व्हाट्सएप में, इंस्टाग्राम में कॉन्टैक्ट कीजिए और ऑर्डर प्लेस करवा लीजिए। इसके अलावा भी career, health, beauty, money, finances, chakras, cord cutting, evil eye protection, enemy protection, इन सारे चीज़ों से रिलेटेड भी अलग अलग क्रिस्टल्स अवेलेबल हैं। अगर आपको चाहिए आप कांटेक्ट कर सकते हो, मैसेज भेज सकते हो व्हाट्सएप में, इंस्टा में। सो मैं मिलती हूँ आप लोग को नेक्स्ट वीडियो में गाइस, तब तक के लिए बाय बाय।